नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। नुपुर शर्मा को धमकी देने वाला Ajmer दरगाह का मौलवी Salman Chishti पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। चिश्ती ने बीजेपी की निलंबित प्रवक्ता नुपुर शर्मा का सिर कलम कर हत्या का ऐलान किया था। हिस्ट्री शीटर Salman Chishti को मंगलवार देर रात दरगाह थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। Ajmer पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि चिश्ती को देर रात गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल उससे पूछताछ जारी है। नुपुर शर्मा को धमकाने का वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आने के बाद Salman Chishti के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। दरगाह पुलिस थाने में सोमवार रात को एक व्यक्ति ने Salman Chishti के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। हिस्ट्री शीटर सलमान वीडियो में दावा करता दिख रहा था कि वो नुपुर शर्मा का सिर लाने वाले को अपना घर सौंप देगा। चिश्ती ने नुपुर शर्मा के खिलाफ वीडियो जारी कर खुलेआम मारने की धमकी दी थी। उसने वीडियो में कहा था कि वो पैगंबर मोहम्मद का अपमान करने पर उसको खुलेआम गोली मार देते। चिश्ती ने वीडियो में कहा कि जो कोई भी नुपुर शर्मा का सिर लाकर देगा वो उसे अपना घर दे देगा। उसने वीडियो में कहा कि आपको सभी मुस्लिम देशों को जवाब देना होगा। ये मैं Ajmer राजस्थान से कह रहा हूं और ये संदेश हुजूर ख्वाजा बाबा के दरबार से है। वहीं चिश्ती को गिरफ्तार कर पुलिस अब आम जन को ये बताने की कोशिश कर रही है कि सलमान कोई धर्मगुरु नहीं था, बल्कि दरगाह थाने का हिस्ट्री शीटर अपराधी है। उसके खिलाफ हत्या, जानलेवा हमला, फायरिंग और मारपीट के साथ ही धमकी के एक दर्जन से अधिक मुकदमे दर्ज हैं। आरोपी सलमान पिछले सात साल के दौरान आठ बार धारा 110, 107, 116, 151, 108 के तहत एडीएम कोर्ट में पाबंद कराया जा चुका है। Salman Chishti नशेड़ी है और उसने आपत्तिजनक पोस्ट नशे की हालत में ही बनाकर वायरल किया है। इसके पीछे कौन लोग हैं, इस बारे में पुलिस जांच कर रही है। यही नहीं, Salman Chishti के ऊपर अपनी मां को डरा धमकाकर मकान से बेदखल करने की कोशिश का भी आरोप है। मां की शिकायत के बाद कुछ दिन पहले दरगाह थाना पुलिस ने शांति भंग के आरोप में उसे गिरफ्तार कर लिया था। खादिम की गिरफ्तारी के बाद दरगाह के दीवान सैयद जैनुल आबेदीन ने भी पूरे मामले में बयान दिया है। उन्होंने सामने आए वीडियो पर निंदा की है और कहा है कि प्रशासन और कानून अपना काम करेगा। वीडियो की निंदा करते हुए Ajmer दरगाह के दीवान जैनुल आबेदीन अली खान के कार्यालय ने कहा है कि आरोपी खादिम द्वारा वीडियो में व्यक्त किए गए इस तरह के संदेशों को दरगाह का संदेश नहीं माना जा सकता। कार्यालय ने कहा है कि ये उनका अपना व्यक्तिगत बयान है और निंदनीय है। देश दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website W W W dot the J B T dot com को लॉग इन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।